हेलो दोस्तों, drishti PCS के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है संजूर और आज हम टारगेट UP MP UK PSC 2024 में time and work के दूसरे पार्ट पे चर्चा करेंगे। तो हम लोग अभी time and work के पहले पार्ट पे चर्चा कर चुके हैं, उसके कुछ प्रश्नों को हम लोगों ने देखा है, बेसिक क्वेश्चन को। तो आज हम लोग थोड़ा सा कह सकते हैं कि एडवांस लेवल के क्वेश्चंस को करेंगे, 5 क्वेश्चंस को कम से कम, और उससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा time and work के क्वेश्चंस को समझाने की कोशिश करेंगे। पहले पार्ट में हम लोगों ने कुछ बेसिक्स कह सकते हैं क्वेश्चन और उसके साथ कॉन्सेप्ट हम लोगों ने इसको सीखा था। बट पार्ट 2 में हम लोग कोई कॉन्सेप्ट पे चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि पार्ट 1 में हम लोगों ने कॉन्सेप्ट पे चर्चा कर लिया है। अब हम लोग सीधे पार्ट 2 और पार्ट 3 में क्वेश्चंस पे ही चर्चा करेंगे और पार्ट 3 में थोड़ा सा एडवांस लेवल या मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस को करेंगे, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। हालांकि PCS में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता है, बट हम आपको इस लेवल की तैयारी करा देंगे कि अगर मान लेते हैं कि कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछ भी ले तो आप उसको सॉल्व कर लें। क्योंकि अभी MP की परीक्षा है दिसंबर में, RAS की परीक्षा हो चुकी है, BPSC की परीक्षा हो चुकी है, अब बचा UP, MP और उत्तराखंड PCS की परीक्षा होनी है। तो ये संभावित है कि 2024 में होगा PCS या फिर आपके उत्तराखंड की, लेकिन MP की परीक्षा अभी दिसंबर में होनी है, 12 दिसंबर को। तो उसकी तैयारी आप लोग अभी से करें, स्टार्ट कर दें अपनी तैयारी, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको भी पता है कि MP में 40% मार्क्स लाना अनिवार्य है, तभी आपका पेपर क्वालिफाई होगा और आप GS paper के लिए एलिजिबल होंगे। उसको मतलब उसमें आप कितना भी अच्छा कर लें, अगर आपका CSAT paper qualify नहीं होता है तो आपके लिए सारा बेकार हो जाएगा। तो आप अभी से हमारे साथ जुड़ें और अपनी तैयारी को करते रहें। मैथ्स और रीजनिंग इतना भी आसान नहीं है, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपके लिए वो डिफिकल्ट होता जाएगा। तो हम आज सीधे देखेंगे time and work के दूसरे पार्ट को। इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो भी आपको यहाँ पे चैप्टर कराया जाएगा तो आप मान के चलिएगा कि वो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और वो कहीं ना कहीं आपको बहुत एग्जाम में काम देगा। तो चलिए हम सीधे क्वेश्चंस पे आते हैं और आपको वहीं से कुछ क्वेश्चंस के साथ साथ बेसिक्स भी बता देंगे अगर यहाँ पे ऐसा कुछ लगा, अदरवाइज हम लोग सीधे क्वेश्चंस पे बातचीत करेंगे। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि ए, बी और सी तीन लोग हैं, एक काम को क्रमशः 24 दिन, 30 दिन और 40 दिनों में कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ काम शुरू किया, लेकिन सी काम पूरा होने से 4 दिन पहले चला गया, तो काम कितने दिनों में पूरा होगा या काम कितने दिनों में पूरा हुआ, ऐसा क्वेश्चन है। तो आपको सबसे पहले कहानी की तरह बात समझाते हैं कि तीन लोग हैं, ए, बी और सी, तीन व्यक्ति हैं, ठीक है ना। तीनों ने मिलकर काम करने का एक ठेका लिया था।
सबकी अलग अलग इफिशियंसी थी। अगर ए अकेला अकेला करता तो 24 दिन में कर लेता, बी अकेला अकेला करता तो 30 दिन का वक्त लेता, सी अकेला अकेला करता तो 40 दिन का वक्त लेता। इससे साफ क्या पता चल रहा है कि ए की इफिशियंसी अच्छी है बी से और बी की इफिशियंसी सी से अच्छी है, और इस तीनों में सबसे अच्छी इफिशियंसी ए की है, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा कम दिन लेता है उसकी इफिशियंसी सबसे अच्छी होती है, जो सबसे ज़्यादा समय लेता है उसकी इफिशियंसी कम होती है। उन्होंने एक साथ काम करना शुरू किया, मतलब इन लोगों ने अलग अलग ना करके एक साथ काम करना शुरू किया है, और देखा गया कि लास्ट में सी जो है ना, काम पूरा होने से 4 दिन पहले चला गया। मतलब अब ये तो नहीं पता है कि काम कितने दिनों तक चला है, लेकिन ये जरूर पता लगा कि सी 4 दिन पहले काम छोड़ के चला गया। तो कहा जा रहा है कि काम कितने दिनों में पूरा हुआ। इसका साफ मतलब है कि अगर सी लगातार काम कर रहा होता ए और बी और सी के, मतलब ए और बी के साथ, तो ऑब्वियसली काम थोड़ा कम समय में पूरा हो जाता, लेकिन सी ने साथ छोड़ दिया 4 दिन पहले। अब मान लेते 20 दिन लगा होगा, तो इसका मतलब है कि 16 दिन तक ही सी काम किया है, क्योंकि अंतिम 4 दिन कौन काम किया है, ए और बी। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि 3 व्यक्ति है, तो हम 3 व्यक्ति लिख देंगे ए बी सी। ये ले रहा है 24 दिन, ये ले रहा है 30 दिन और ये ले रहा है 40 दिन। इस तीनों को देखते हुए एक ऐसा फिगर सोच लेंगे जो तीनों से भाग लग जाए, वो होगा 120 काम। यहाँ पे आपको पता है हम इफिशियंसी का अनुपात लिखते हैं। अगर 120 काम है, ये 24 दिन में ए कर रहा है, तो मतलब हर दिन 5 काम कर रहा होगा, ये हर दिन 4 काम और हर दिन ये 3 काम। समझ में आया ना? यही एफिशिएंसी। अब आपको यहाँ से दिख पा रहा होगा कि किसकी एफिशिएंसी अच्छी है किसकी कम है, है ना। यहाँ पे सबसे अच्छी एफिशिएंसी ए की है, उसके बाद बी की, उसके बाद सी की। अब एक बात देखिए कि काम पूरा होने से 4 दिन पहले कौन गया, सी गया। इसका क्या मतलब है कि अंतिम 4 दिन कौन काम किया है, ए और बी। अंतिम 4 दिन कौन काम किया है, ए और बी। तो ए और बी अगर अंतिम 4 दिन काम किया होगा तो कितना काम किया होगा, 4 गुना ए और बी एक दिन में काम कर रहा है 5 + 4 यूनिट, मतलब 9 यूनिट, मतलब अंतिम 4 दिन 36 काम ए और बी ने समाप्त किया है। अंतिम 4 दिन 36 काम समाप्त किया है ए और बी ने। तो शेष काम कितना बचा होगा, या शेष काम कितना, 120 में 36 को अगर घटा दें, 10 में 6 गया 4, 11 में 3 गया 8, 84 काम ही ए बी और सी मिलके किया था। 84 काम ही ए बी और सी ने मिलके किया है, क्योंकि 36 काम केवल ए और बी किया है। अब एक बात समझिए, ए बी और सी की एक दिन की इफिशियंसी कितनी है, 5 4 9 3 12। मतलब ए और बी और सी अगर मिलके एक दिन काम करें तो 12 इकाई काम करेंगे, करेंगे ना भाई, 12 इकाई काम।
और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि काम करना था 84 इकाई, तो 84 इकाई को करने के लिए कितना वक्त लगेगा, 7 दिन, क्योंकि एक दिन में 12 इकाई तो 7 दिन में 84 इकाई, मतलब शुरू के 7 दिन तक ए बी और सी ने काम किया और अंतिम के 4 दिन ए और बी ने काम किया, तो टोटल वक्त कितना लगा, तो 7 और प्लस 4 नहीं लगा, 7 दिन तीनों ने, लास्ट के अंतिम दिन ए और बी, तो 7 4 11 दिन, मतलब काम अल्टीमेटली 11 दिन में समाप्त हुआ है। जबकि अगर पूछा जाता कि अगर ए बी और सी लगातार काम कर रहा है, जिसमें कि सी भी कर रहा है, सी छोड़ा नहीं है, तो फिर कितना वक्त लगता, तो देखिए बहुत आसान हो जाता, 5 4 9 3 12, तो 120/12, मतलब 10 दिन का वक्त लगता। तो आप ये समझिए सी के छोड़ने से, 4 दिन पहले छोड़ने से 2 दिन एक्स्ट्रा लगा है, ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है। क्यों? क्योंकि सी की इफिशियंसी बहुत अच्छी नहीं थी, कम थी। तो मेरा आंसर हो जाएगा यहाँ पे 11 दिन, अदरवाइज 10 दिन में काम समाप्त हो जाता। ठीक है ना, दोनों चीज बता दिया आपको। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन है, इफिशियंसी से रिलेटेड क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि इसमें वेजेस का क्वेश्चन है, मतलब मजदूरी से रिलेटेड है। जाहिर सी बात है जब आप काम कराते हैं मजदूर से तो मजदूरी तो पे करते हैं ना, फ्री में तो काम नहीं कराते। और मैंने आपको पहले ही बताया था पहले एपिसोड में कि जब भी मजदूरी पे करेंगे वो किस पे पे करेंगे हम लोग, इफिशियंसी पे, दिन पे नहीं। किस पे पे करेंगे, उसके कार्य क्षमता पे। यहाँ पे है कि ए जो है एक काम को 10 दिनों में समाप्त करता है, बी 15 दिनों में कर सकता है। वे 5 दिनों तक एक साथ काम करते हैं, वे का मतलब दोनों। शेष कार्य को सी द्वारा 2 और दिनों में समाप्त कर लिया जाता है। यदि उन्हें पूरा काम करने के लिए मजदूरी के रूप में 6000 मिलता है तो कहा जा रहा है कि बी की दैनिक मजदूरी ज्ञात करें। बी की दैनिक मजदूरी ज्ञात करें, यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है। यहाँ पे आप कर लीजिए बी की मजदूरी ज्ञात करें, ठीक है ना, और यहाँ पे कर लीजिए आप रहने दीजिए बी की मजदूरी ज्ञात करें, दैनिक वर्ड को हटा दीजिए, ठीक है। थोड़ा सा क्वेश्चन को हमने चेंज किया है, यहाँ पे क्या है, बी की मजदूरी ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब एक बात समझिए कि 3 व्यक्ति है यहाँ पे, लेकिन फ्रंट में यहाँ पे 2 ही व्यक्ति है, ए और बी, जिन्होंने काम को स्टार्ट किया है। सी तो बाद में आया, तो ए और बी ने स्टार्ट किया। ए अगर करता तो अकेले 10 दिन में करता, बी अकेले करता तो 15 दिन में करता, लेकिन दोनों ने मिलके काम किया है। 10 और 15 को देखते हुए एक ऐसा फिगर सोच लीजिए जो दोनों से भाग लग जाए, मतलब 30 ही काम रहा होगा, ये इफिशियंसी है। ये पर दिन 3 काम, ये पर दिन 2 काम, है ना, पर डे 3, पर डे 2। अब देख रहे हैं कि एक दिन में अगर दोनों मिलके काम करेगा तो कितना करेगा भाई, ए प्लस बी मिलके तो 3 प्लस 2 मतलब 5 काम कर देगा ना। और ये लोग करता कितने दिनों तक काम, 5 दिनों तक, तो 5 दिनों में कितने काम कर देंगे, 5 दिनों तक 5 गुना 5 नहीं कर देगा 25 काम।
5 दिनों तक 25 कार्य समाप्त हो गया, तो शेष कार्य कितना बच गया भाई? 5। शेष कार्य कितना बचा? 5। अब 5 कार्य है, अब ये दोनों चला गया छोड़ के। अब 5 कार्य को करने के लिए कौन आ गया? आ गया है सी। सी जो है ना 2 दिनों में समाप्त कर दिया कार्य को, तो सी की इफिशियंसी कितनी हो जाएगी? 2 दिनों में समाप्त किया 5 कार्य को, मतलब सी हर दिन 2.5 काम कर रहा है। हर दिन कितना काम कर रहा है? 2.5 काम। हर दिन ये 3 काम, हर दिन ये 2 काम, सी हर दिन 2.5 काम। तो ए बी और सी की इफिशियंसी का अनुपात कितना हो जाएगा? यही तो मुझे चाहिए था, 3, 2 और 2.5 है ना, 3, 2 और 2.5। अगर इसको और सॉल्व कर लें तो 6, 4 और 5 लिख सकते हैं ना, 2 से गुना कर दिए सबको, फ्रैक्शन से बचने के लिए, डेसिमल से बचने के लिए। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं कि 6:4:5 के अनुपात में उसको पैसा मिलेगा, मतलब इसको 6 मिलेगा तो इसको 4 मिलेगा तो इसको 5 मिलेगा। लेकिन रियल में मिला कितना है भाई? 6000 रुपये। कितना मिला है? 6000 रुपये। तो हम कह सकते हैं ना कि 6 + 4 + 5 की जो मान है ना वही 6000 के बराबर है। मतलब 5 4 9 6 15 है ना, 6 4 10 5, 15 यूनिट का मान 6000 है, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा? 400। तो कहा जा रहा है कि बी की दैनिक मजदूरी बता दीजिए। बी की दैनिक मजदूरी बताना है, तो बी की दैनिक मजदूरी बताने के लिए मतलब बी को कितना मिला, सॉरी बी की दैनिक मजदूरी नहीं, बी की मजदूरी, दैनिक तो हटा दिया मैंने, बी की मजदूरी मतलब बी को 4 इकाई मिला है, तो बी की जो मजदूरी है ना, बी की मजदूरी वो कितना हो जाएगा भाई? 400 गुना 4 मतलब 1600 रुपये। कितना हो जाएगा? 1600 रुपये। किसी एक ऑप्शन को मुझे ठीक करना पड़ेगा, इसी को 1600 बना देते हैं, 600 को 1600 बना दीजिए, इसको 1500 बना दीजिए, इसको 1800 बना दीजिए, इसको 2000 बना दीजिए, ठीक है ना, थोड़ा सा चेंज कर लीजिएगा। तो मेरा सही जवाब है ऑप्शन ए 1600 रुपये, ठीक है ना। क्वेश्चन को मैंने थोड़ा चेंज किया था। अब क्वेश्चन है कि ए प्रतिदिन 8 घंटे कार्य करके एक कार्य को 12 दिनों में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य को प्रतिदिन 10 घंटे कार्य करके 8 दिनों में पूरा कर सकता है। ए और बी दोनों एक साथ मिलकर प्रतिदिन 12 घंटे काम करते हैं, तो वे कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं। देखिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, थोड़ा सा कह सकते हैं हटके है, अलग टाइप का क्वेश्चन है। एक्चुअल में यहाँ पे दिया गया है 8 घंटे कार्य करके 12 दिन में, एक दिन में 8 घंटे काम करता है तो 12 दिन में कितना काम कर लेगा? 96 घंटा। मतलब ए एक्चुअल में 96 घंटे में कार्य समाप्त करता है। यहाँ घंटा लिख देते हैं, कंफ्यूजन नहीं होगा। और बी उसी काम को 10 घंटा काम करके 8 दिनों में पूरा करता है, मतलब बी एक्चुअल में 80 घंटा लेता है काम करने में। देखिए यही चीज करने आ जाना चाहिए, बस आंसर आ जाएगा।
अब क्या है ना, दोनों मिलके देखेंगे ना तो 480 मान लेते हैं काम रहा होगा, एलसीएम 480 होगा, मतलब ये 5 काम और ये 6 काम पर डे कर रहा होगा, है ना। अच्छी 6 पंचे 30, 9 पचे 45, 3 48, ठीक। इसका मतलब है कि बी की इफिशियंसी ज्यादा है ए से, है ना। अब यहाँ पे देखेंगे कि दोनों मिलकर 7 काम करता है, तो पूछ रहा है कि कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। देखिए अब कार्य कितने दिनों में, एक दिन में दोनों मिलकर कितना काम करता है, 11 काम, है ना, 6 5 11, तो समय कितना लग जाएगा 480 काम करने में, 480/11 घंटा। लेकिन अब देखिए वो दोनों ना ए और बी एक साथ मिलकर 12 घंटा प्रतिदिन काम करता है, और ये क्या है 480/11 घंटा है, तो दिन में पूछा जा रहा है, तो दिन में उत्तर देने के लिए क्या है 12 से डिवाइड कर दीजिए, जितना घंटा काम करता है 12 से डिवाइड करेंगे तो 40/11 दिन में कार्य को क्या कर लेगा वो लोग। देख लीजिए 40/11 को 12 से गुना करते आ जाता ना 480, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था। तो 40/11 दिन में कार्य समाप्त होगा या 480/11 घंटे में समाप्त होगा। एक्चुअल में वहां पे दिन में पूछा था तो मुझे चेंज करना पड़ा। दो व्यक्ति है, अमन सुमन से 2 गुना अच्छा कारीगर है, इसलिए वह एक काम को सुमन से 30 दिन कम समय में करने में सक्षम है, तो एक साथ मिलकर वो कितने दिनों में पूरा कर सकता है। देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इफिशियंसी से है। यहाँ पे दो व्यक्ति है, अमन और सुमन, यहाँ पे लिखेंगे इफिशियंसी, यहाँ लिखेंगे दिन। अमन सुमन से 2 गुना अच्छा कारीगर है, मतलब अमन 2 गुना अच्छा कारीगर है, तो इसके दिन का अनुपात 1:2 हो जाएगा, बताया था ना, चेंज हो जाता है। 30 दिन कम किससे लेता है, सुमन से, मतलब इस दोनों के बीच का डिफरेंस ही 30 है, है ना, मतलब एक यूनिट का मान 30 है, है ना, दो में एक जाएगा, एक यूनिट का मान 30 है, तो कहेंगे कि इसको कितना समय लगता होगा 30 और इसको कितना समय लगता होगा 60, यही तो है, है ना, 30 गुना 1 30, 30 गुना 2 60। मतलब अमन को लग रहा है 30 दिन, सॉरी अमन को लग रहा है 30 दिन, सुमन को लग रहा है 60 दिन, दोनों मिलके काम करेगा, मतलब टोटल काम 60 मान लेते हैं। ये पर दिन 2 काम करता है, ये पर डे 1 काम करता है। अगर दोनों मिलके करे तो पर डे कितना काम कर लेगा, 3 काम। तो 60 काम को करने में कितना समय लगेगा, तो समय बराबर 60/3, मतलब 20 दिन। मतलब 20 दिनों में कार्य क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। मेरा सही जवाब है 20 दिन। बढ़िया क्वेश्चन था, देख लीजिए एक बार अच्छे से। अंतिम क्वेश्चन, ए बी और सी मिलकर एक काम को 10 दिनों में पूरा कर सकते हैं। तीनों ने एक साथ काम करना प्रारंभ किया और 4 दिनों के बाद ए ने काम को छोड़ दिया। बी और सी ने मिलकर काम को 10 और दिनों में पूरा किया, तो ए अकेले एक काम को करने में कितना दिन लगेगा। किसको पूछ रहा है, अकेले ए को काम अकेले ए को काम को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं, अकेले ए कितने दिनों में काम को पूरा कर सकते हैं, ऐसे कर लीजिए लैंग्वेज थोड़ा सा, है ना। ए के बारे में पूछा, अकेले ए को कितने दिनों में काम पूरा कर सकता है, अकेले ए कितने दिनों में काम पूरा कर सकता है, केवल यहाँ पे ए रहेगा, ठीक है ना। अकेले ए कितने दिनों में काम पूरा कर सकता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे है कि ए, बी और सी तीनों मिलके काम कर रहा है तो 10 दिनों में कर रह देता है, ठीक है। तीनों ने साथ साथ मिलकर काम करना शुरू किया और 4 दिनों तक ही काम किया, उसके बाद ए ने काम को छोड़ दिया। तो देखिए 4 दिन तक काम करेगा तो काम कितना हिस्सा हो गया, कितना हिस्सा हो जाएगा, 4/10, नहीं 4 काम 10 दिन तक, 4 का मतलब सॉरी 10 दिन में पूरा कार्य समाप्त होता है, 4 दिन तक काम किया तो 4/10 काम हो गया, मतलब 2/5 काम हो गया। शेष कितना बचा भाई, 1 माइनस 2/5 मतलब 3/5 काम बच गया। अब 3/5 काम को कौन किया है भाई, देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ है साफ साफ, बी और सी। कौन किया है, बी और सी। कितने दिनों तक, 10 दिनों तक। तो हम कहेंगे कि 3/5 काम को करने में 10 दिन का वक्त लगा, तो एक काम को करने में कितना दिन का वक्त लगेगा, 10 गुना 5/3, मतलब 50/3। 50/3 दिन, 50/3 दिन का समय कौन लेगा, बी प्लस सी। कौन लेगा, बी प्लस सी। इसका मतलब हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि बी प्लस सी को 50/3 दिन का वक्त लगता है, लगता है ना। अब यहाँ से देखिए ए का मजे मजे में निकल जाएगा ना, अब निकाल लेंगे हम लोग। इस दोनों को देखते हुए एक ऐसा फिगर सोच लीजिए इस दोनों से भाग लगे, मतलब 50 काम, मतलब ये हर दिन 5 काम करेगा और ये हर दिन 3 काम करेगा। तो ए बी और सी मिलके 5 काम करता है, बी और सी मिलके 3 काम करता है, तो ए का कंट्रीब्यूशन कितना है, तो ए का कंट्रीब्यूशन 5 माइनस 3, 2 काम है ना, क्योंकि देख रहे हैं बी और सी इसमें अगर घटा देंगे तो ए ही तो बचेगा, तो 5 में 3 जाएगा तो 2 ही तो बचेगा। मतलब ए की इफिशियंसी 2 काम करने की है, काम है टोटल 50, तो ए को कितना समय लगेगा, 50/2 मतलब 25 दिन। कितना वक्त लगेगा, 25 दिन। तो देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार था, हमने आपको बहुत अच्छे तरीके से बता दिया है, बहुत बेसिक के साथ और कहानी के तौर पे। तो आप हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पे लाइक करें और कमेंट भी करें। और सबसे बड़ी बात, आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा और वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके दोबारा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करें। तो इसी तरह हम आपसे मिलते रहेंगे सप्ताह में 2 दिन और आपकी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन बना देंगे। लेकिन आपको उसके लिए वीडियो को बार बार देखने की ज़रूरत है और उन लोगों तक भी पहुंचाइए जिनको वीडियो नहीं मिल रहा है। तो चलिए हम मिलेंगे अगले वीडियो में, आज के लिए शुक्रिया।